Hello, नमस्ते, सत श्री अकाल, केम छो? My name is Nalini and welcome to my kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं dosa idli के साथ खाने वाली दो तरह की ये चटनी जो प्रायः आपको रेस्टोरेंट में मिलती होगी। और साउथ इंडियन ये चटनी बनाना बहुत आसान है, बहुत टेस्टी है और आप इसे कम से कम एक हफ्ते बना के रख सकते हैं। इसका टेक्सचर देखिए, इसका कलर देखिए कितना सुंदर आया है। तो आइए देखते हैं हमने इसको मिनटों के अंदर कैसे बनाया। ये हम kara चटनी या लाल चटनी जो इडली डोसा के साथ खाते हैं वो बना लेते हैं। इसके लिए चाहिए मीडियम प्याज, इस तरह के हम स्लाइसेस में काट लेंगे। दो खड़ी लाल मिर्च ली है, मिर्च अगर आप खाते हो तो इसकी मात्रा बढ़ा सकते हैं। लहसुन की चार कलियां ली हैं और इमली है, इमली मैंने बहुत ही थोड़ा सा एक इंच का टुकड़ा लिया है। आप इसको भी थोड़ा सा ज़्यादा टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं अगर आप खट्टा खाना पसंद करते हैं। नमक लें स्वाद अनुसार। एक टीस्पून लिया है यहाँ पे सरसों, आप यहाँ पे राई, बनारसी राई भी यूज़ कर सकते हैं। एक टीस्पून यहाँ पे लिया है मैंने मूंगफली का तेल। साउथ इंडियन ज़्यादातर मूंगफली का तेल ही यूज़ करते हैं, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। एक मीडियम टमाटर को मैंने इस तरीके से डाइसेस में काट लिया है। साथ ही हमें चाहिए चार से पाँच टेबल स्पून पानी और कुछ कड़ी पत्ते और एक चुटकी हींग। तो आइए हम बना लेते हैं ये kara चटनी या लाल चटनी बहुत ही आसानी से। एक पैन लें, उसको गरम करें, उसमें डालें ऑयल और इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे ये वन टीस्पून उड़द की दाल, वन टीस्पून चने की दाल और इसको थोड़ा सा हम सौटे करेंगे। एक मिनट सौटे करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये अनियन और इसको भी हम एक मिनट के लिए चला लेंगे। बहुत ही आसान है इसको बनाना। साउथ इंडियन आप डोसा, सांभर, इडली आप कहीं भी खाते होंगे ये लाल चटनी आपको ज़रूर दी जाती है। और एक बात और बताना चाहूँगी, आप इसको उत्तपम के साथ ही साथ आप नॉर्मल पिज़्ज़ा सॉस की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत सारी जगहों पे यूज़ हो सकती है। अब इसमें इस स्टेज पे डालेंगे ये लाल मिर्च और ये टोमेटोज और ये गार्लिक भी। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से करेंगे मिक्स। अब इन्हें हम तब तक पकाएंगे जब तक ये सारी चीज़ें सॉफ्ट और सॉगी नहीं हो जाती हैं तब तक। टमाटर हमारे बिल्कुल थोड़े अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे और ये सारी चीज़ें थोड़ी पक भी जाएंगी। तो हम इसे ढक देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। तकरीबन एक से डेढ़ मिनट के अंदर ये पक जाएगा और ये अच्छे तरीके से हो चुका है। अब गैस को करेंगे बंद और इसको करेंगे थोड़ा ठंडा। अब ये मिक्सचर ठंडा हो गया है। अब इसको डालेंगे हम एक ग्राइंडर में और उसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार, ये इमली और ये पानी। अब इसका हम एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए पेस्ट is ready now. और अब इसके तड़के की हम तैयारी करेंगे। मैं यहाँ पे लेकिन ये बताना चाहती हूँ, कभी-कभी बहुत रेड अच्छा कलर नहीं आता है, क्योंकि टमाटर अगर आपका खूब अच्छा रेड नहीं हुआ तो उसका बहुत अच्छा कलर नहीं आएगा। तो आप पके हुए टमाटर खूब लाल लाल रंग के लें तो उससे कलर भी बहुत अच्छा आएगा। तो चलिए हम तड़के की तैयारी करते हैं। उससे पहले हम इसको एक बोल में निकाल लेंगे, ट्रांसफ़र करेंगे। तड़के के लिए हम इस तरीके का एक तड़का पैन लेंगे और उसमें मैंने डाला है वन टीस्पून ऑयल। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं जो आप खाते हो। इसको गरम करेंगे। गरम होने के बाद उसमें डालेंगे हम ये राई। राई को थोड़ा चटकने देंगे। उसमें डालेंगे हींग और एक लाल मिर्च भी। जब ये राई अच्छे से चटक जाए तब इसमें हम डालेंगे करी पत्ता। और करी पत्ता बहुत सावधानी से डालेंगे क्योंकि एकदम से डालते ही ये तड़का वापस आ सकता है, तो आप ध्यान रखें। Now tadka is ready. और ये तड़का अब इसके अंदर जाएगा और इसको देंगे एक अच्छा सा मिक्स। इसको दें एक अच्छा सा मिक्स इस तरीके से। और ये हमारी लाल चटनी बनके रेडी है। वाह, क्या कलर आया है, आप ये देखें क्या कलर आया है, क्या टेक्सचर है, बहुत यमी है। आइए अब हम दूसरी चटनी बनाते हैं नारियल की। नारियल की चटनी बनाने के लिए हमें चाहिए ताज़ा फ्रेश नारियल और एक मैंने मीडियम आकार का फ्रेश नारियल इस तरीके से डाइसेस में काट लिया है। साथ ही चाहिए कुछ कड़ी पत्ते। मैंने एक छोटा प्याज इस तरीके से चॉप कर लिया है और दो लहसुन के जवे लिए हैं, लहसुन के टुकड़े हैं ये। इसके अलावा चाहिए वन टीस्पून हमें उड़द दाल, वन टीस्पून चना दाल, वन टीस्पून ऑयल, आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं, वन टीस्पून सरसों, और आप इसकी जगह राई भी ले सकते हैं, बनारसी राई। तीन से चार मैंने लिया है हरी मिर्च, हरी मिर्च लें आप स्वाद अनुसार। इमली लिया है तकरीबन पाँच से सात ग्राम, नमक लें स्वाद अनुसार, और हमको चाहिए चुटकी भर हींग। तो आइए हम नारियल की चटनी बना लेते हैं। अब एक ग्राइंडर में हम ये डालेंगे नारियल, नमक, चना दाल, उड़द दाल, इमली, ये प्याज और लहसुन, साथ ही ये हरी मिर्ची। हाफ कप पानी डाल के स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनाते वक्त अगर आपको और पानी की आवश्यकता हो तो आप थोड़ा पानी उसमें और बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहती हूँ, ये जो पीछे का नारियल का पोर्शन होता है, अगर आप इसको छील के बनाएंगे तो बिल्कुल आपका जो ये नारियल का चटनी है वाइट बनेगा, एकदम सफ़ेद। और अगर आप इसके साथ ही बनाते हैं तो फिर क्या होगा, इस तरह का टेक्सचर आएगा। और ये बहुत हेल्दी है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि हमेशा इसके साथ ही बनाएं।
नारियल का मेरा ये पेस्ट रेडी है। आइए हम अब इसके तड़के की तैयारी करते हैं। एक पैन लें और उसमें ऐड करें ऑयल। मैंने यहाँ बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल यूज़ किया है। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें डालें ये सरसों और इसको थोड़ा सा चिटकने दें। और इसके साथ ही हम डालेंगे इसमें हींग, ये लाल मिर्च, खड़ी लाल मिर्च, ये डालें स्वाद अनुसार। और साथ ही साथ डालेंगे ये कड़ी पत्ता। बहुत अच्छे से महक आ रही है इस वक्त। और इसमें ऐड करेंगे ये पेस्ट नारियल का और इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे। अब आपको इसमें डालना है थोड़ा सा पानी, तो उसी जार में मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। और इसकी कंसिस्टेंसी आपको जितनी भी चाहिए, अगर आपको थोड़ा सा फ्लोइंग चाहिए तो आप इसमें थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं, क्योंकि आपने रेस्टोरेंट्स में देखा होगा कि ये जो नारियल की चटनी है उनकी काफ़ी पतली रहती है, लेकिन मैंने कई जगह पे इसको काफ़ी थिक खाया है। तो आपको जो भी कंसिस्टेंसी पसंद आए आप जो है आ, उसी के अकॉर्डिंग पानी मिलाएं। अब इसको एक से दो मिनट हम पका लेंगे और एक बॉयल आने देंगे। इसको ढक के पकाएंगे। ये देखिए एक बॉयल आ गया है और हमारी नारियल की चटनी बनके अब रेडी है। बस अब एक बोल में डालेंगे ये चटनी, बिल्कुल मिनटों में बनके ये रेडी होती है। हमारी ये बिल्कुल इंस्टेंट नारियल की चटनी बनके रेडी है। तो देखा ना हमने ये दो तरह की चटनी जो इडली, डोसा, सांभर, आप पिज़्ज़ा सॉस की तरह भी यूज़ कर सकते हैं इसको, लाल चटनी को, इसको kara चटनी भी बोलते हैं। आपको ये कैसा लगा फटाफट थम्स अप दीजिए। कितना सुंदर कलर आया है, मैं इसको आपको करीब से दिखाती हूँ। Look at this. और बनाना बहुत आसान है, मिनटों में बनता है। ये दो तरह की नारियल की चटनी डोसा इडली के साथ बनने वाली आपको कैसे लगी ये ज़रूर बताएं। फीडबैक दें कमेंट सेक्शन में। सब्सक्राइब करें चैनल। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो रेड बटन ज़रूर दबाएं। अगर आपको लगे मेरा वीडियो अच्छा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों और फैमिली के मेंबर्स के साथ। और अगर आप अपना फीडबैक देंगे, मुझे बताएंगे आपको कैसा वीडियो अच्छा लगा या नहीं अच्छा लगा, तो मैं उस पर और वर्क करूंगी और अच्छा काम करके आपके सामने ले आकर के प्रस्तुत करूंगी। अभी के लिए आपकी नलिनी इजाज़त चाहती है। नमस्कार।